आप लोगों का अब जो अगला एग्जाम आपका सर्वेइंग सेकंड का है उसका भी प्रीवियस ईयर पेपर देख लेते हैं। डिटेल में जो लोग पढ़े हैं एप्लीकेशन पे वो लोग ठीक है पढ़े हैं, नहीं तो कुछ फ्री वीडियो जो होती हैं जो व्हाइट बोर्ड पे चली थी वो वाली, और डिटेल वाली वीडियो तो एप्लीकेशन पे पेड होती हैं, लेकिन जो फ्री वीडियोज हैं उनका लिंक भी आपको यहीं पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या कमेंट में पिन कर दूंगा, ठीक है। बाकी इस पेपर को देख लीजिए, क्योंकि अब बहुत समय अगर आपके पास है तब तो आप डिटेल देखिए, यदि आपके पास समय नहीं तो प्रीवियस ईयर पेपर देख के जाइए, एक दो तीन सेट देख लीजिए ताकि क्लियरिटी आ जाए, ठीक है। तो चलिए पेपर हम लोग देख लेते हैं अपना क्या है सबसे पहले, ठीक है। तो एक चीज़ का ध्यान रहे कि सिलेबस में थोड़ा सा चेंजिंग हुआ है। थोड़ा सा चेंजिंग का सेंस ये है कि भाई पहले जो है प्लेन टेबल हुआ करता था, तो जो प्रीवियस ईयर पेपर है वो तो प्रीवियस ईयर का इसलिए कहा जाएगा कि देखिए पहले मैं आपको पेपर दिखा दूं, ये आपका 2017 का पेपर है, ठीक है। अब 2017 में कहानी ये थी कि उस समय प्लेन टेबल सर्वे सेकंड में था, plane table surveying survey second में था, तो उस समय समतल पटल का आपको प्रीवियस ईयर में मिलेगा, उससे परेशान होने की जरूरत नहीं है, वो इस बार नहीं आएगा, ठीक है ना, वो इस बार बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो प्लेन टेबल का कोई क्वेश्चन कई बच्चे पूछ रहे थे, तो कृपया करके उसके पीछे मत पड़ेगा प्लेन टेबल के, ठीक है। प्लेन टेबल के पीछे बिल्कुल भी मत पड़ेगा, वो आपके एग्जाम में बिल्कुल नहीं आने वाला है, ठीक है। आपको पढ़ना कहाँ से है, कंटूर से। तो ये ये मैंने अभी टॉपिक इसमें से काट दिया पूरा। अब देखिएगा यहाँ पे ध्यान से क्या है अगला। तो पहले प्लेन टेबल में पूछा जितना भी, ये जितना भी प्लेन टेबल है, टू पॉइंट थ्री पॉइंट प्रॉब्लम है, वो सब के चक्कर में आपको नहीं पढ़ना, वो सब नहीं आएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। ये पूरा इसके बारे में बताया, मैं आपको और चीज़ें दिखा देता हूँ। ये भी आपका जो टॉपिक है ये भी प्लेन टेबल का है, अगर आपको नहीं दिख रहा तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप मान लीजिए कि ये भी क्या है, समतल पटल सर्वेक्षण की प्रतिच्छेदन विधि समझाइए। ये अब सर्वे फर्स्ट में हो चुका है, आप लोगों ने दिया होगा तो उसमें लास्ट चैप्टर जो है वो प्लेन टेबल था। तो ये आपका हो गया। और भी मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी भी ये भी प्लेन टेबल का है। तो हम लोग मुद्दे वाले टॉपिक से खोलते हैं, जो कि दूसरा वाला जो टॉपिक है आपका, हम्म यहाँ से आपका शुरू हुआ मुख्य चीज, ठीक है, सेकंड वाले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन जो था वहां से, ये सेकंड वाले क्वेश्चन से जो मुख्य चीज शुरू हुई है वो है आपका क्या, किन्हीं दो भागों के उत्तर दीजिए। तो आप देखते रहिएगा क्या क्वेश्चन आया हुआ है इससे कंटूर वगैरह से, और पढ़े होंगे आप लोग कर जाएंगे, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है, चुपचाप बस सुनते जाइए, पेपर आपका ठीक जाएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले समोच्च रेखा तथा समोच्च रेखा अंतराल की परिभाषा लिखिए, समोच्च रेखा अंतराल को प्रभावित करने वाले कारकों की सूची बनाइए, ठीक है। तो समोच्च रेखा क्या होती है, पहले कंटूर लाइन क्या होती है, ठीक है ना। तो समोच्च रेखा वह रेखा होती है, वह काल्पनिक रेखा होती है जो समान ऊंचाई वाले बिंदुओं को मिलाती है। समान ऊंचाई वाले बिंदुओं को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा समोच्च रेखा कहलाती है। यह वास्तव में नहीं होती, बल्कि इसको केवल कागज पर प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है ना। ऐसी कोई रेखा वास्तव में एग्जिस्ट नहीं करती। It is an imaginary line that connects the points of equal elevation. यह समान उच्चता वाले बिंदुओं को आपस में मिलाने वाली काल्पनिक रेखा है जो वास्तव में एग्जिस्ट, एग्जिस्ट मतलब जो वास्तव में पाई नहीं जाती है, ठीक है।
अब एक चीज यहाँ पे समझिएगा, ये तो समोच्च रेखा हो गया, समोच्च रेखा अंतराल। अब एक चीज मैं आपको बता दूं, जो लोग बिल्कुल भी नहीं पढ़े हैं, सिंपल सा क्वेश्चन यहाँ पे मैं बता दूं। अगर आप देखे होंगे तो मान लीजिए एक लाइन हमने खींचा, इस पर हर पॉइंट की ऊंचाई, ऊंचाइयों को आरएल से दिखाते हैं, तो हर पॉइंट की ऊंचाई मान लीजिए हंड्रेड है, इसकी भी ऊंचाई हंड्रेड है, इसकी भी ऊंचाई हंड्रेड है, ये लाइन ऐसे घूम रही है, इसकी भी ऊंचाई। अच्छा ये कहना सर ये नीचे आ रहा है, नहीं हम प्लान में देख रहे हैं ना, ये प्लान है, प्लान में कोई चीज है तो इस सबकी ऊंचाई एक बराबर हो सकती है। तो एक चीज जान लीजिए यहाँ से यहाँ तक, यदि इनकी सबकी ऊंचाइयां बराबर हैं तो इसका मतलब है कि यह एक कंटूर रेखा को प्रदर्शित करता है, ठीक है। दूसरी चीज, एक चीज और जान लीजिए, यदि हम लोग मान लीजिए कोई पहाड़ी ऐसे ले लेते हैं, ठीक है, कोई पहाड़ी ले लेते हैं और पहाड़ी पर हम कुछ ऊंचाई चढ़े, ये हमने एलिवेशन बनाया है, पहाड़ी का एलिवेशन है, तो हम पहाड़ी पर कुछ ऊंचाई पर चढ़े, ये ऊंचाई मान लीजिए कुछ है, फिर ये ऊंचाई कुछ है, फिर ये ऊंचाई कुछ है, फिर ये ऊंचाई, एक और पहाड़ी लेते हैं हम लोग, एक और पहाड़ी ले लेते हैं, ठीक है, एक और पहाड़ी ले लेते हैं, उसमें क्या है कहानी, एक और पहाड़ी हमारी ऐसी है, ठीक है, और ऊंचाइयां वही लगभग इसी के नियर अबाउट ये भी ले लेते हैं, फिर दूसरी वाली भी यही ले लेते हैं। एक चीज यहाँ पर मजेदार बात देखेंगे हम लोगों में, ठीक है। तो पहली बात की इसमें हम लोग पूछा था समोच्च रेखा क्या होता है और समोच्च रेखा अंतराल क्या होता है। मैं कुछ चीजें समझाता भी जाऊंगा, केवल यही नहीं कि हो जाएगा। तो एक चीज जान लीजिएगा, अगर मैं कहूं कि ये पहाड़ी पर आप ऐसे चढ़ रहे हैं, ऐसे चढ़ रहे हैं, तो कुछ आगे भी चल रहे हैं और कुछ ऊपर भी जा रहे हैं, मतलब दो डिस्टेंस आप कवर कर रहे हैं, आप कुछ ऊपर भी जा रहे हैं और कुछ आगे भी चल रहे हैं। फिर यहां से भी इस पॉइंट पर पहुंचने के लिए, यहां से इस पॉइंट पर पहुंचने के लिए आपको कुछ आगे भी जाना पड़ेगा और कुछ ऊपर भी जाना पड़ेगा, फिर कुछ आगे भी जाना पड़ेगा, कुछ ऊपर भी जाना पड़ेगा। इसका मतलब हुआ कि एक चीज जान लीजिए, ये जो वर्टिकल डिस्टेंस दो कंटूर रेखाओं के मान हमेशा अलग होते हैं। एक कंटूर रेखा अगर 90 पे है तो दूसरी कंटूर रेखा अगर मान लीजिए 100 पे है तो तीसरी 110, इनके बीच का जो ऊंचाई है वो बदल रहा है। तो एक नक्शे पर कंटूर रेखा के बीच की जो ऊंचाइयां होती हैं वो एक समान सी रखी जाती है, ठीक है ना, एक समान सी रखी जाती हैं। तो इसलिए तो अब इनके बीच की जो वर्टिकल डिस्टेंस एक कंटूर मैप में, एक कंटूर नक्शे में जो ऊर्ध्वाधर दूरी होती है वो फिक्स रहती है। जैसे अगर 90 से 100 हुआ है तो अब पक्का दूसरा 110 होगा, फिर 120 होगा, 10-10 का अंतराल या 5-5 का अंतराल, एक-एक का अंतराल, लेकिन जितना अंतराल एक के बीच में है उतना ही इसके बीच में होगा। ये अंतराल बदलता नहीं है नक्शे में, जो रहेगा सबके बीच सेम रहेगा। उसकी वजह है और उस वजह को मैं समझाया भी हूं मेन बैच में, लेकिन यहाँ पर वो नहीं समझना आपको फिलहाल याद। तो ये ऊर्ध्वाधर डिस्टेंस, यहाँ पे मैं एक परिभाषा लिख रहा हूं, ध्यान से इस परिभाषा को पढ़िएगा। वर्टिकल डिस्टेंस, ध्यान से समझिएगा, vertical distance between, between two consecutive, consecutive contour line, contour line is called, is called Is called contour interval, contour interval, ठीक है ना, कंटूर इंटरवल कहते हैं। तो vertical distance between two consecutive contour line, दो क्रमागत, कंजिक्यूटिव मतलब ये नहीं कि इन दोनों के बीच में वर्टिकल डिस्टेंस, यहां से वर्टिकल डिस्टेंस ना, दो क्रमागत, एक के बाद वाली ठीक दूसरी रेखा, दो क्रमागत कंटूर रेखाओं के बीच ऊर्ध्वाधर दूरी को समोच्च रेखा अंतराल या कंटूर इंटरवल कहते हैं, ठीक है ना। तो क्वेश्चन हमसे क्या पूछा था, हमसे पूछा था क्वेश्चन यहाँ पे कि कंटूर रेखा और समोच्च रेखा अंतराल यानी सीआई क्या होता है, ठीक है ना। तो सीआई को प्रभावित करने वाले कारक भी पूछा है। तो एक चीज मैं बता दूं आपको, ध्यान समझिएगा, कंटूर इंटरवल जब नक्शा हम बनाते हैं तो हम कंटूर इंटरवल अपने अकॉर्डिंग डिसाइड करते हैं, हम कंटूर इंटरवल अपने अकॉर्डिंग डिसाइड करते हैं। अभी एक चीज को मैंने समझा कि यहां पर ये जो वर्टिकल डिस्टेंस है ये ये सब फिक्स है और इसी को बोलते हैं सीआई। अच्छा, अभी उसको बताते हैं कि इसको प्रभावित करने वाले कारक हैं, लेकिन एक चीज मैं बता दूं, ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, एक चीज यहां समझिएगा। अच्छा, इसका भी लगभग यही ऊंचाई है और इसका भी लगभग यही ऊंचाई है, दस दस, लेकिन अगर आप गौर करेंगे तो इसका भी यही ऊंचाई है जो इसका लगभग था। यहां से अगर मैं इसको नाप लूं ऐसे इतना, तो वही लगभग ऊंचाई यहां भी है, लेकिन इनके बीच में जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है वो बढ़ गई। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस देखिए इतनी कम है और यहाँ इतनी कम है, तो यहाँ सिंपल सा अर्थ है कि इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट यानी क्षैतिज समतुल्य, हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट इक्विवेलेंट या फिर इसको बोलते हैं क्षैतिज समतुल्य। इसको क्या बोलते हैं, क्षैतिज समतुल्य। अब मजेदार बात को समझिएगा, यहां भी क्षैतिज समतुल्य, ये भी तो कौन सा वाला ज्यादा है, वो वाला क्षैतिज समतुल्य ज्यादा है। क्यों? क्योंकि यहाँ की जो ढाल है ना वो कम है। तो एक चीज यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर ये थीटा टू है ढाल और यहाँ पे ढाल क्या है, थीटा वन है, तो theta one is greater than theta two, तो क्षैतिज समतुल्य हमेशा इसका ज्यादा होगा। जहां ढाल कम रहती है वहां क्षैतिज समतुल्य ज्यादा होता है, इसलिए horizontal equivalent is less than theta, horizontal equivalent of theta one, theta one is greater than, sorry less than horizontal equivalent theta. इस चीज का बात समझिएगा, हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट यानी क्षैतिज समतुल्य इसका ज्यादा होगा, यहाँ कम होगा। तो एक चीज स्पष्ट रखिएगा कि जब हम ऊर्ध्वाधर किसी पहाड़ी पर चढ़ते हैं तो ढाल अधिक होने पर क्षैतिज समतुल्य कम होता है, और इस पर क्षैतिज समतुल्य जितना ज्यादा होता है चढ़ाई उतनी आसान होती है। देखिए इस पहाड़ी पर चढ़ना बहुत आसान है, इस पहाड़ी पर चढ़ना कठिन है। तो आपने तीन तीन परिभाषाएं सीखी, एक कंटूर क्या होता है, कंटूर लाइन, एक कंटूर इंटरवल क्या होता है, और एक क्षैतिज समतुल्य क्या होता है। क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्षैतिज समतुल्य को परिभाषित कीजिए, तो आप ऐसे बना करके इस क्षैतिज दूरी को क्षैतिज समतुल्य दिखा सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कि कंटूर इंटरवल कितना रखा जाए। अगर मैं आपसे कहूं कि या कि कंटूर इंटरवल का मान जो होता है उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, यानी factor that affects contour interval, factors that affect that affects affects C I, यानी कंटूर इंटरवल। तो पहला चीज होता है steepness, steepness, steepness of ground, मैं आपको एक एक को बता दूंगा। दूसरा होता है scale of map, scale of map. तीसरा होता है time and importance, time and importance. और चौथा चीज क्या हो सकता है आपका, चौथा चीज स्टीपनेस हो गया ग्राउंड का, स्केल हो गया, टाइम एंड इंपॉर्टेंस। टाइम और इंपॉर्टेंस अलग अलग भी कई बार लोग लेते हैं, एक साथ भी लेते हैं, और बस इतना ही, यही चीज। एक्सपेंस यानी मनी, टाइम एंड इंपॉर्टेंस, और दूसरा क्या होता है कॉस्ट या फिर पैसा जो अवेलेबल है उसके लिए, ये सारी चीजें। तो अब देखिए कंटूर इंटरवल, जब भी आपको मान लीजिए एक पहाड़ी आपके पास है, ठीक है ना, इसी का आपको कंटूर का प्लान बनाना है। तो कंटूर का प्लान जब आप इसका बनाएंगे तो आप अगर बहुत नजदीक नजदीक उन्हें कंटूर इंटरवल काफी कम रख रहे हैं, ऐसे रख रहे हैं कई सारा, तो देखिए कितना सारा आपको बनाना पड़ गया, टाइम भी ज्यादा लगेगा, पैसा भी ज्यादा लगेगा, इंपॉर्टेंस ज्यादा हो तब ऐसा करिए, नहीं तो मत करिए। यानी टाइम ज्यादा हो और इंपॉर्टेंस ज्यादा हो तो फिर सीआई क्या होता है, घटता है, यानी वन अपॉन सी आई हो जाएगा। सीआई को कम करिए फिर, मतलब कंटूर इंटरवल को कम करिए, तभी तो इतना ज्यादा हुआ है। कंटूर इंटरवल कम करेंगे तो ये दोनों इसका मतलब बढ़ा है, यानी ये दोनों बढ़ता है तो कंटूर इंटरवल को कम करना पड़ता है। कंटूर इंटरवल कम करने से डिटेल्स अच्छी मिलती हैं, अच्छी क्वालिटी का मैप बनता है, लेकिन समय लेवा बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। कॉस्ट आपके पास ज्यादा हो, पैसा अच्छा खासा अवेलेबल हो, तब भी सीआई को आप कम कर लीजिए, क्योंकि इतना बनाने में मेहनत क्या होगी, ज्यादा लगेगी मैप पर। और ये अगर इसी पहाड़ी पर, अगर इसी पहाड़ी पर हम लोग चाहें तो बहुत आसानी से काम कर सकते हैं, कंटूर इंटरवल बढ़ा बढ़ा करके तीन ही बार में काम निपटा देंगे, ठीक है ना। क्योंकि हर जगह का आरएल ले लेके बनाना पड़ता है भाई, यहाँ पे घेरा बनेगा, फिर ये बनेगा, फिर ये बनेगा इसका घेरा, तो तीन ही लाइन बनी, ऐसे ही कई लाइन बनानी पड़ती तो पैसा भी ज्यादा लगता, समय भी ज्यादा लगता, तो ये सब होता है चीजें, ठीक है। और दूसरा चीज स्केल ऑफ मैप, यदि मैप का स्केल बड़ा है, स्केल बड़ा है तो कंटूर इंटरवल को आप कम रख सकते हैं। कैसे, आप एक चीज बताइएगा, स्केल बड़ा होने का मतलब हुआ एक बटा सौ और स्केल छोटा होने का मतलब हुआ एक बटा एक हजार। तो ये एक बटा एक हजार हुआ, ये एक बटा सौ हुआ, तो स्केल बड़ा कौन सा, एक बटा सौ वाला। एक बटा सौ वाले पे डिटेल्स ज्यादा दिख सकती हैं। तो जब सीआई कम हो, नजदीक नजदीक हो, तो फिर स्केल को आपको बड़ा रखना पड़ेगा। यानी स्केल अगर बड़ी होती है तो सीआई क्या हो जाएगा आपका, कम हो जाएगा। यानी सीआई को कम रखे हैं तो स्केल बढ़ाइए, या स्केल बड़ा है तो सीआई को कम रख सकते हैं। क्यों? सीआई कम रहेगा तो उसको स्केल खूब छोटा रख दीजिए, स्केल खूब छोटा रखिए। यदि सीआई कम है स्कूल स्केल को खूब छोटा कर दीजिए तो जो कम है वो भी नहीं दिखेगा। तो स्पष्ट दिखने के लिए यदि सीआई कम है तो कम से कम स्केल तो बड़ा रखो कि दिख सके वो। तो इसलिए उल्टा होता है एक दूसरे के। स्टीपनेस, यदि हमें इस, ये एक ग्राउंड है और एक काफी फ्लैटर है, तो फ्लैटर वाले पर अगर हम लोग काफी हल्का हल्का भी ऊपर उठाएँगे ना, तभी हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट देखिए काफी ज्यादा ज्यादा मिल रहा है फ्लैटर वाले पे। और अगर इतना नजदीक नजदीक इस पे उठा देना, इस वाले पे, तो देख रहे हैं हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट कितना मिल रहा है, हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट देख रहे हैं कितना मिल रहा है। सेम इतनी इतनी ऊंचाई अगर इस पर उठाया जाए तो हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट बहुत कम मिलता है, सही से रेखाएँ स्पष्ट नहीं हो पाएँगी। अगर इनको बनाया जाए तो आपस में मिलता हुआ सब प्रतीत होगा। यानी हम लोग अगर फ्लैटर जमीन है, यानी स्टीपनेस काफी कम है तो कंटूर इंटरवल भी कम, और स्टीपनेस ज्यादा है तो कंटूर इंटरवल भी ज्यादा, यानी ये सीआई के सीधा समानुपाती होता है। तो ये चार चीजें मैंने क्या लिखा है, स्टीपनेस के ढाल के सीधा है, बाकी स्केल का, टाइम का और कॉस्ट का उल्टा है। जरा देखते हैं कि यहाँ पर हम लोगों ने कोई सॉल्यूशन इसमें दिया भी है कि नहीं। तो हमने यहाँ पर देखा कि इसको प्रभावित करने वाले कारकों की बात अगर करें, समोच्च रेखांतर को यहाँ समझाया गया। देखिए समोच्च किसी दो क्रमागत समोच्च रेखाओं कंजुक्यूटिव कंटूर्स के मध्य ऊर्ध्वाधर दूरी को ये कह दिए। अब समोच्च रेखा का अंतराल देख लीजिए, इसने उसको डिफाइन नहीं किया है, सीधे सीधे बोल दिया है समोच्च रेखा को निम्न कारक प्रभावित कर सकते हैं। क्षेत्र का प्रकार, क्षेत्र का प्रकार यानी स्टीपनेस, चलिए ये आसान कर दिया। सर्वेक्षण का उद्देश्य एवं क्षेत्र विस्तार यानी सर्वेक्षण इंपॉर्टेंट है या नहीं है, नक्शे का पैमाना और समय और धन, ये चीजें होती हैं जो प्रभावित करती हैं किसको, कंटूर इंटरवल को। इसने ये सब तो बताया ही नहीं कि कैसे प्रभावित करती हैं, मैंने वो सब भी बता दिया, तो जो आपको ठीक लगे वो आप करिए, जितना डिटेल कर पाए। वैसे दो तीन क्वेश्चन एक ही में था तो इतने से भी काम चल जाता, ठीक है ना। चलिए इतना क्वेश्चन पूछा तो अब अगला क्वेश्चन कह रहा समोच्च रेखा से, समोच्च रेखाओं की महत्वपूर्ण विशेषताएँ लिखिए, यानी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंटूर लाइन आपको लिखना है, ठीक है ना। एक कंटूर लाइन की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है वही लिखनी है, यानी इसके अभिलक्षण कहें, इसकी विशेषताएँ कहें, इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स कहें, सब एक ही बात है। बहुत आसान बात है कि समान ऊंचाई की होती हैं। चपटी भूमि अगर है तो ये एक दूसरे से काफी दूर दूर और समान दूरी पर बनेंगी। जैसे अगर कोई कंटूर लाइन ऐसी है, जो काफी दूर दूर है, यहाँ पे काफी दूर दूर ऐसे बना हुआ है और एक समान दूरी पर बना है, तो ये एक फ्लैट सरफेस को दिखा रहा है। जबकि ऐसे ऐसे बना है, मान लीजिए ऐसे है, दूसरा वाला ऐसे ऐसे बना है, ऐसे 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 बना है, तो ये टेढ़ी मेढ़ी जमीन जो होती है उबड़ खाबड़ जमीन को दर्शाती है या पहाड़ी क्षेत्रों को दर्शाती है। तो जब समोच्च रेखाओं की क्षैतिज दूरी अधिक हो, देख रहे हैं क्षैतिज दूरी अधिक हो, तो ये चपटी भूमि प्रदर्शित करती हैं। जानते हैं चपटी भूमि पर हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट ज्यादा था, तो वही बात है कि चपटी भूमि का मतलब हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट अधिक है, तो ये चपटी भूमि को प्रदर्शित, अतः पहाड़ी क्षेत्र से पहले चपटी भूमि पर समोच्च रेखाएं काफी दूर दूर स्थित होती हैं। क्लियर है ना? तो ये आपका क्लियर हो गया। अब बात करते हैं हम लोग किसकी, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अच्छा, इसका और भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, एक एक कैरेक्टरिस्टिक्स को वन बाय वन डील किया जाएगा। चलिए, तो अगला कैरेक्टरिस्टिक क्या कह रहा है? अगला कैरेक्टरिस्टिक कह रहा है कि ढालू भूमि, चपटी भूमि कब बताया? जब कंटूर रेखाएं एक दूसरे से दूर दूर हों, और जब नक्शे पर समोच्च रेखाएं काफी पास पास हैं। तो पास कब आई थी? ये खड़ी पहाड़ी थी ना, तो इसकी रेखाएं ऐसे जब बनाओगे तो एक गोलाई, फिर दूसरा गोला, फिर तीसरा गोला, एकदम पास पास। अगर ऐसे चपटा रहेगा ना तो एक गोला यहाँ बनेगा, फिर एक ऐसे एक दूसरे से थोड़ा दूर दूर गोले बनेंगे। क्यों? रीजन है कि चपटा है तो थोड़ी सी भी दूरी पर दूर दूर बनते हैं। समरूपी अथवा असमरूपी ढलान, समान अंतराल पर स्थित समोच्च रेखाएं जमीन के समान रूप से ढालू होने का प्रमाण है। मतलब एक दूसरे से दूरी यदि समान है तो इसका मतलब ढाल इनकी एक समान है। देखिए यहाँ पे दूरी कम है, ये यहाँ पे ज्यादा है, फिर ये कम ज्यादा हो रहा है, तो ये असमान ढाल है और ये समान ढाल है, ठीक है ना। मैंने बोला कि ढाल जब परिवर्तित होती है तो इनके बीच की दूरियां भी क्या होती हैं, चेंज होने लगती हैं, ठीक है। संवृत अथवा सिराहीन रेखा, तो ये सब आप कंटूर के बारे में ही तो बता रहे हैं। पहले आपने बताया कि चपटी भूमि मतलब दूर दूर होता है, ये समान ऊंचाइयों वाली होती हैं, ये असमरूपी और समरूपी जहां पर एक इनके बीच की दूरियां लगभग एक समान हो तो ये समान ढाल को, और जब दूरियां घटती बढ़ती हैं तो असमान ढाल को। साथ में कंटूर एक बंद रेखा होती है, चाहे नक्शे पर यह मिले ना मिले, घेरा बंद होती है। मतलब 100 का आरएल मान लीजिए 100 की ऊंचाई है, 100 वाले सारे पॉइंट को कनेक्ट करते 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 कभी तो इस 100 पे आएगी, भले ही नक्शे पर ना दिखाई दे कि नक्शे पर यहीं पर दिखा, लेकिन बाहर तो दिखेगा। तो कंटूर रेखा एक बंद रेखा होती है, ये कागज पे खुली दिख सकती है कि सीट पर, लेकिन ये क्षेत्र में निश्चित रूप से बंद होगी। प्रत्येक समोच्च रेखा घेरा बंद होती है, अर्थात इसका सिरा नहीं होता, यह वहीं समाप्त होती है जहां से प्रारंभ होती है। यदि ऐसा नक्शे की सीमा में नहीं दिखाई पड़ता है तो यह सीमा से बाहर अवश्य संभव है। ये बात मैंने अभी बोली।
तीखे मोड़, समोच्च रेखाएं तीखे और अंध मोड़ नहीं लेती, तीखे मोड़ वाली समोच्च रेखाएं, ये इसको छोड़ दीजिएगा, आप लिखिएगा मत। पहाड़ी या टीला, यदि इनसाइड वैल्यू बढ़ रही है, a contour map having higher value inside, तो ये क्या शो करता है, हायर वैल्यू इनसाइड, अंदर की तरफ मान बढ़ रहा है, पहाड़ी होगा। तो नक्शे पर क्रमागत बंद समोच्च रेखाओं का मान अंदर की ओर बढ़ रहा है तो पहाड़ी या टीला होगा, और अंदर की तरफ मान घट रहा है, नक्शे पर अंदर की तरफ घट रहा है तो घाटी या झील को प्रदर्शित करते हैं। इस पर बात पहले भी कर चुके हैं, आप हल्का सा चाहें तो इस इस डायग्राम को देख सकते हैं। ये दोनों, इस पर ना जाने कितनी बार बात हो चुकी है। फिर से कह रहा हूं कि सर्वे का जो प्लेलिस्ट है वो प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, जिसमें कुछ फ्री वीडियोज हैं, पेड पेड वाली तो नहीं है लेकिन हाँ फ्री वीडियोज उसमें है, ठीक है। फिर कह रहा है कि समकोण पारक, रिज लाइन और वैली लाइन, ये देखिए आपका घाटी रेखा है, ये आपकी जो है वो ये ये दोनों सम, ये क्या होती हैं इनके बारे में इरिगेशन में बात कर लेंगे, या अभी अभी के लिए बस याद कर लीजिए। रिज लाइन और वैल्यू लाइन मतलब रिजु रेखा और घाटी रेखा समोच्च रेखा को 90 डिग्री पर काटती हैं, ठीक है। एक दूसरे के मार्ग को ना काटना, दो समोच्च रेखाएं एक दूसरे के मार्ग को नहीं काट सकती। आप एक बताइए क्यों नहीं काट सकती, मैं बता रहा हूं। एक समोच्च रेखा सपोज यहाँ गई, इसका वैल्यू 100 है, ठीक है, इस पर हर बिंदु 100 की वैल्यू का है। एक दूसरी कंटूर लाइन गई, यहाँ पे 99 की वैल्यू का है, इस पर सारे बिंदुओं की वैल्यू 99 होगी। तो क्या बता सकते हैं कि इस पॉइंट पर जहां काटी है वहां क्या आरएल होगा? आप कहेंगे अरे यहाँ या 100 होगा कि 99, अर्थात एक दूसरे को कभी नहीं काट सकती हैं। लेकिन कुछ स्पेशल केस हैं, जैसे कि एक होता है केव और गुफा और एक ओवर हैंगिंग क्लिफ यानी झूलती हुई चट्टान। ऐसे केस में एक दूसरे को काटती हुई प्रतीत होती हैं, काटती नहीं है, काटती हुई प्रतीत होती हैं, ठीक है ना। कैसे प्रतीत होंगी तो आप यहां पर देख लीजिएगा। हम्म देखिए यहां पर बोला, देखिए यहाँ पे एक चट्टान है, ये बाहर की तरफ झुक गई है। तो अगर मैं देखूं कि अगर ये चट्टान ऐसे रहती, मान लीजिए ऐसे रहती, तो अगर यहाँ का हम एक घेरा बनाए ऊपर ऐसे बना, ठीक, फिर यहाँ का बनाए तो ऐसे बनेगा, तो ये बड़ा घेरा बनेगा इसके चारों तरफ पहाड़ी के नीचे वाला, फिर ऊपर वाला छोटा घेरा है, तो चलो वो बन गया। हाई देख रहा है, मतलब अगर हम एक चीज समझिए, इस पहाड़ी का ये हिस्सा पकड़े तो इसके नीचे दूसरी पहाड़ी का कोई हिस्सा नहीं है, लेकिन हाई वाला बड़ा गड़बड़ है। इसका यहाँ पे घेरा था, आप इसका यहाँ पे जब घेरा बनाएंगे तो इसके इस घेरे के नीचे या इसके इस घेरे के नीचे ये वाला घेरा आ जा रहा है, मतलब एक के नीचे एक दो दो बिंदु आ जा रहा है। देखिए ऐसे इसके नीचे दो दो बिंदु, आ इसका कोई सिरा पकड़ के उठाइए कहीं नहीं लड़ेगा, इसका कोई सिरा कहीं नहीं ऊपर लड़ेगा, इसका एक सिरे को उठा रहे हैं तो ऊपर लड़ जा रहा है। तो ऐसे केस में ये कुछ इस टाइप से शेप बनाएंगी, नीचे वाला घेरा ये है, उसके ऊपर, उसके ऊपर और उसके वाला, तो ये सब काटती हुई प्रतीत हो रही है एक बिंदु पर। देखिए एक दूसरे पर कहीं ना कहीं ओवरलैप करके काट, ओवरलैप नहीं काट दी एक दूसरे को, तो ये प्रतीत हो रही है, ऐसा रेयर है। देखिए नक्शे पर विभिन्न मान की दो समोच्च रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काट सकती, क्योंकि ऐसी स्थिति में कटान बिंदु की दो उच्चता के मान होंगे। जैसे जहां काटेंगे वहां दो ऊंचाइयां बताएंगे, जो संभव नहीं होता। परंतु प्रलंबी यानी ओवरहैंगिंग पहाड़ी अथवा गुफा में कभी कभी ऐसा संभव हो जाता है। चित्र बता दिए, प्रलंबी चट्टान पर अनेक समोच्च रेखाएं आपस में मिल जाती हैं और उनमें क्षैतिज दूरी शून्य होती है। क्लियर है? तो ये अभिलक्षण है, दसवां लक्षण था उसका। कंटूर लाइन में उच्चता समान होती है, चपटे होने पर ये दिखाएंगी, ये दिखाएंगी, अंदर की तरफ घटता मान पहाड़ी को या टीले को, अंदर की तरफ बढ़ता मान पहाड़ी या टीले को, घटता मान घाटी या झील को, और एक दूसरे को मार्ग को कभी नहीं काटती है सिवाय ओवरहैंगिंग के, एक दूसरे से मिलती नहीं है सिवाय कुएं कुएं या फिर खड़ी चट्टान के। ये भी इसके बारे में एक है कि एक दूसरे से मिलती नहीं है सिवाय कुएं और खड़ी चट्टान के। ठीक है, उसके बाद ये सब अभिलक्षण हो गए। अब अगला क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है यहाँ पे, अगला क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पे समोच्च रेखा मानचित्रों की सहायता से जलाशय की धारिता का परिकलन की विधि समझाइए। समोच्च रेखा से जो जलाशय की आ, निकालना था आपका कैपेसिटी, वो कैसे निकालते हैं, तो याद करिए इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया था कि मान लीजिए ये जलाशय है, इसका जलाशय क्यों आई है, क्योंकि देख रहे हैं यहाँ पे 100 लिखा है, फिर 120, 140, 160, 180, 200, ये 200 वाला काफी ऊपर है, मतलब ऊंचाई 200 है, 200 के नीचे वाला उससे अंदर, उससे अंदर, उससे अंदर, अर्थात हुआ ये है कि ये ऐसे है पूरा, एक बड़ा घेरा है यहाँ पे। जलाशय कैसा होगा, ये कुछ इस टाइप का जलाशय है। इसमें देखिए ये 200 वाला काफी बड़ा है, इसका ऊंचाई 200 है, लेकिन नीचे वाला जो है वो 180 है, फिर उसके नीचे वाला 160 है, 140 है, 120 है और सबसे नीचे वाला 100 है। तो ये 100 वाला घेरा दिखाया गया सबसे, फिर उसके ऊपर उससे बड़ा कौन, 100 से बड़ा 120, 120 से बड़ा 140, 140 से बड़ा फिर 160, ऐसे घेरा बढ़ता गया। सबसे बड़ा वाला जो घेरा है उसका 200 है आरएल, यानी ऊंचाई उसकी ज्यादा है। इसका आपको निकालना है क्या कि इससे निकालने की विधि क्या है, तो मान लीजिए कि इसकी यहां से यहां तक जो अंतराल है वो h मान लेते हैं। किसका अंतराल, इंटरवल h मान लेते हैं। क्लियर है? तो उस केस में इंटरवल यदि h हो तो बता सकते हैं यदि मैं इसका एरिया यहाँ नीचे जो भरा है उसका एरिया A1, इसका एरिया A2, A3, ये सब प्लानिमीटर से मापा गया है। प्लानीमीटर एक छोटा इंस्ट्रूमेंट होता है, जैसे कोई नक्शा बना ना टेढ़ा मेढ़ा, मान लीजिए आपको इसका एरिया पता करना तो आप कहेंगे सर L इंटू बी, लेकिन इसका एरिया बताइएगा जरा, इसका नहीं बता पाएंगे आप। तो इसके लिए प्लानीमीटर होता है, इसी पर पकड़ के इसको घुमाया जाता है चारों तरफ। जब इसको पूरा घुमाते हैं तो एक फार्मूले में रख करके प्लानीमीटर से उसका प्लान बता लेते हैं। ठीक है, अब एक चीज जान लीजिएगा, यदि A1, A2, A3 सारा प्लान पता है तो एक चीज बताइए, यहाँ का एरिया पूरा पता है, ये एरिया पता है। अच्छा मान लीजिए हमको ये एरिया पता हो और ये हाइट पता हो तो हम वॉल्यूम निकाल सकते हैं। तो इतने दूर में कितना पानी आएगा अगर ये आपको जानना हो, इस, इसमें कितना पानी आएगा इस बंद वाले में, तो नीचे का एरिया इंटू हाइट करेंगे तो गड़बड़ है, ऊपर का एरिया क्योंकि एक समान तो है नहीं, नीचे का एरिया अलग है ऊपर का अलग है, तो दोनों एरिया का औसत लेके हाइट से गुणा कर दो। हाइट तो इनके बीच की एच है क्योंकि इनके बीच का इंटरवल क्या होता है, कंटूर इंटरवल एच है। तो अब अगर हम लोग ए टू और ए थ्री का औसत ले लें, इसी तरह हम लोग करें क्या कि सबसे पहले A one plus A two का औसत ले लें, ठीक है, इसमें एच से गुणा कर दें, प्लस ये तो किसका हुआ, एक का हुआ। अच्छा दूसरा वाला क्या होगा, तो वो होगा A two plus A three का औसत, गुणा क्या कर देंगे एच, फिर प्लस इसी तरह A three plus A four का बाई टू, और इसी तरह से अगर हम लोग चलते चले जाएं तो मैं आपको सीधे कहूंगा यहाँ पे A one plus A two by two into H plus A two plus A three by two into H plus A three plus A four by two into H dot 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 A N minus one plus A N by two into H. Clear है ये बात? एन तक जाएंगे, फार्मूला यही होगा, कुल कुल जितना वॉल्यूम, छोटे छोटे का वॉल्यूम निकाल रहे हैं, दोनों एरिया का औसत लेके ऊंचाई से गुणा किए। और ऐसी कई लंबाइयां देखिए ना, इस पार्ट में अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो एक पार्ट का निकालें, दूसरे तीसरे, जहां तक जाएगा वहां तक निकालेंगे, बस हमारे पास प्लान होना चाहिए। तो प्लान होगा हमारे पास यदि, तो ए वन ए टू, अब यहाँ पे एक चीज समझने वाली बात है, एच सब में से कॉमन कर दें यहाँ पे, या चलिए यहाँ पे एच बाई टू को कॉमन कर देते हैं, तो क्या बचेगा A one plus A two, अच्छा एच बाई टू कॉमन तो A one plus A two, उधर भी एक ए टू, फिर ए थ्री ए थ्री, कैसे हुआ है मैं आपको बता दूं, सॉरी एक बात बताइए, इसका ये ए टू है यहाँ पे, यहाँ ए थ्री है, ठीक है ना, ए टू है ए थ्री है, तो फिर इनके बीच निकालें तो फिर ए थ्री ए फोर, फिर A four A five, A five A six, ऐसे ना जाएगा, एक बीच वाला दो दो बार आएगा। यानी सिंपल सी बात है यहाँ पर A one plus A two को हम लोग लिख सकते हैं A one plus A two plus A two, ऐसे करेंगे तो इससे अच्छा हम ये लिख दें A one plus two A two plus two A three plus two A N minus one plus A N, यही तो हो रहा है ना, देख लीजिए यहाँ पे ध्यान से, ए वन एक रहेगा, ए एन एक रहेगा, बीच वाले दो दो रहेंगे। यदि इनका दो भी कॉमन निकाल दिया जाए, इनका दो भी अगर कॉमन निकालें तो नहीं ऐसा लिख सकते हैं कि एच बाई टू, या इस दो को अंदर भेज दें, दोनों बातें एक ही हैं, दोनों बात एक ही है, एच को यहाँ पर भेज दिए, इस दो को अंदर भेजें, तो ए वन प्लस ए एन को एक साथ करके इनका डिवाइडेड बाई टू कर दीजिए। अब बाकी सबको दो से, दो तो सबको डिवाइड करेगा ना, हाँ रहा तो A one plus A N by two ए वन, ये ए एन, ये तो एक एक है तो ये सामने आ गए, प्लस आई ए टू में से एक दो खत्म, A two plus A three plus A N minus one, ये होगा आपका फॉर्मूला वैल्यू we का। बात समझ आ रही है ना? यानी वी का वैल्यू एच, अब ब्रैकेट में A one plus A N by two plus A two plus A three plus A N minus one, मतलब जितने नंबर तक गए हैं वो आपका फॉर्मूला हो जाएगा। और आपके सामने डेरिवेशन शायद यहाँ पे किया गया है, मैं फाइनल आंसर आपको दिखा देता हूँ। अच्छा ये दूसरा निकाला, ये प्रिज्मॉइडल फॉर्मूला, दो फॉर्मूला निकाला है ये, मैं आपको बता दूं, मैं आपको ऊपर वाला बताया हूं, ठीक है। इसमें देखिए पहला वी वाला फॉर्मूला जो है, पहला वी वाला जो फॉर्मूला है वो आपको क्या बताया है, एच बाहर है, देखिए A one plus A N by two हो गया, फिर A two A three A four A N minus one, यहाँ पे प्लस रहेगा, A two plus A three plus A four plus A N minus, तो यही पहला वाला फार्मूला मैं आपको बताया हूँ। दूसरा फार्मूला है प्रिज्मॉइडल फार्मूला, जो दूसरे तरीके से निकाला गया है सिम्पसन रूल लगा करके, वो भी अलग है। हालांकि दोनों ही अप्रोक्सीमेट मेथड है, एग्जैक्ट दोनों नहीं है। हाँ, हमारे पास एक क्वेश्चन था कि जलाशय की धारिता निकालने की विधि समझाना था। दूसरा क्वेश्चन क्या था इसमें कह रहा है तीसरा का अ थियोडोलाइट से संबंधित निम्नलिखित शब्दों की परिभाषा लिखिए। क्षैतिज अक्ष, क्षैतिज अक्ष, थियोडोलाइट में क्षैतिज अक्ष क्या होती है? मैं आपको फिर से एक चीज बता दूं, सर्वेइंग टू का जो रिवीजन क्लास पीछे और हुए हैं उनका लिंक भी मैं आपको भेज देता हूं, मैं रिवीजन क्लास का लिंक भेज देता हूं, उसको जरूर देख लीजिएगा, वो लाइव था, ठीक है, तो उसको भी देख लीजिएगा आप लोग। यहां बोल रहा है कि क्षैतिज अक्ष, थियोडोलाइट की क्षैतिज अक्ष क्या होती है? टूनियन एक्सिस जिसके परितः दूरबीन, ऊर्ध्वाधर चक्री और ऊपरी बबल सब घूमते हैं, उसी अक्ष को उपकरण की क्षैतिज अक्ष या टूनियन अक्ष कहते हैं। ये क्षैतिज अक्ष की परिभाषा हो गई। उपकरण की दूरबीन ऊर्ध्वाधर समतल में जिस अक्ष के सापेक्ष घुमाई जाती है इसे उपकरण का क्षैतिज अक्ष या फिर टूनियन एक्सिस भी कहते हैं। केंद्रण, थियोडोलाइट को स्टेशन के ठीक ऊपर ले आना केंद्रण कहलाता है, यानी सेंटरिंग कहलाता है। सेंटरिंग जो होता है उसमें जो स्टेशन है उसके ठीक ऊपर हम थियोडोलाइट को ले आते हैं, तो इसको केंद्रण या सेंटरिंग कहते हैं, ठीक है। केंद्रण या सेंटरिंग जो की जाती है उसका, उसके लिए सेंटर शिफ्टिंग स्क्रू लगा रहता है थियोडोलाइट के अंदर। फिर पारगमन, पारगमन का मतलब दूरबीन का, अच्छा देखिए हिंदी में पारगमन लिख दिया है, यहाँ पे बता दिया ट्रांजिटिंग और प्लगिंग द टेलीस्कोप. ट्रांजिटिंग का मतलब होता है टेलीस्कोप को रिवॉल्व करना in vertical plane about horizontal axis. Theodolite ये है, उसकी टेलीस्कोप को ऐसे पकड़ के घुमा रहे हैं, तो पारगमन यानी transiting means revolving telescope in vertical plane about horizontal axis, यानी दूरबीन को उसकी ऊर्ध्वाधर अक्ष में घुमाना क्षैतिज अक्ष के परितः।
ऊर्ध्वाधर अक्ष में घूम रहा है, ट्रांजिटिंग हो रहा है। क्षैतिज अक्ष में घूम रहा है, स्विंगिंग हो रहा है, यानी आवर्तन हो रहा है। तो पारगमन की परिभाषा, परिवर्तित होता फलक, चेंजिंग फेस, चेंजिंग फेस कितनी बार बता चुके हैं कि थियोडोलाइट में आपकी चक्री हमेशा बाएं तरफ रहती है सामान्य स्थिति में। यदि एक बार आप ट्रांजिट करा के एक बार स्विंग करा दें तो चक्री दाहिने तरफ आ जाती है। The process of revolving telescope by 180 degree in both vertical and horizontal plane so that the position of vertical ring changes is called changing face. Hindi में बोलूं तो थियोडोलाइट की दूरबीन को एक बार आवर्तन और एक बार संक्रमण कराना जिससे कि इसके ऊर्ध्वाधर चक्री की दिशा बदल जाए, इसको फलक बदलना कहते हैं। ठीक है, फलक बदलना कहते हैं। तो अगला कह रहा फलक का वाम प्रेक्षण यानी लेफ्ट फेस ऑब्जर्वेशन, यानी यदि चक्री सामान्य स्थिति में बाईं तरफ हो तो इस समय थियोडोलाइट द्वारा लिया गया प्रेक्षण वाम प्रेक्षण या फिर लेफ्ट फेस ऑब्जर्वेशन कहलाता है। यदि हम लोग राइट फेस ऑब्जर्वेशन लेना चाहें तो थियोडोलाइट को फेस चेंज करना पड़ेगा, यानी एक बार ट्रांजिट और एक बार स्विंग कराना पड़ेगा। क्लियर है पूरी बात? तो ये आप इसको पढ़िएगा, वही बात जो बोला है वही मैं आपको बता दिया हूं। आगे जो बताया गया है उसको भी देख लीजिए जरा। अगला क्वेश्चन पूछा है कि थियोडोलाइट की सहायता से क्षैतिज कोण मापन की पुनरावृत्ति विधि समझाइए। क्षैतिज कोण मापन की पुनरावृत्ति विधि समझाइए, यानी थियोडोलाइट की सहायता से क्षैतिज कोण मापन की पुनरावृत्ति, यानी समझ रहे हैं पुनरावृत्ति का रिपीटेशन मेथड। रिपीटेशन मेथड क्या होता है? रिपीटेशन मेथड थियोडोलाइट की मदद से सबसे पहले हम लोग पुनरावृत्ति विधि में क्या करते हैं, एक पॉइंट पी लेते हैं और एक पॉइंट की, जिनके बीच में कोण मापना है। तो उपकरण को यहाँ सेट करके दिखा दीजिएगा, और ऐसा बनाना नहीं, बस ऐसा सिंपल सा कि एक बार P पर ऑब्जर्वेशन लेंगे, P से Q का कोण एक बार मापेंगे, तो इसको सामान्य स्थिति में हम मापेंगे तो लेफ्ट फेस ऑब्जर्वेशन। कैसे? थियोडोलाइट से इसको टारगेट किए, फिर जो नीचे वाला क्लैंप है उसको कस दिए, वो हिल नहीं सकता है। ऊपर वाले को खोल के घुमाएं तो जब नीचे वाला फिक्स होकर ऊपर वाला घूमता है तो जितना डिग्री घूमेगा, जैसे हम P को देख रहे थे, नीचे वाला कस दिए वो हिल नहीं सकता है, अब ऊपर वाले घुमाए तो ये जीरो से हटकर जितने डिग्री घूमेगा वही उसका एंगल बताएगा। तो एक बार ऐसा किया तो इसको कहते हैं हम लोग फेस लेफ्ट ऑब्जर्वेशन। फिर स्विंग और ट्रांजिट करा के फेस राइट ऑब्जर्वेशन लिए। ऐसी प्रक्रिया को तीन तीन बार कम से कम दोहराया गया तो इसको कहते हैं पुनरावृत्ति विधि। आवृत्ति विधि से क्षैतिज कोण मापन यानी measuring horizontal angle by repetition method. तो इसमें बताया गया है, ये पूरा जो मैं बोला हूं उसी को आप लिख करके पूरा कर सकते हैं। कहेंगे सर आप प्रथम पारी, प्रथम पारी लेकर के पूरा वही बात लिखेगा। थियोडोलाइट को स्टेशन क्यू पर स्थापित करके इसका संतुलन करें, ध्यान रहे उपकरण के ऊर्ध्वाधर चक्री बाएं फलक पर हो, मतलब बाएं फलक का मतलब सीधा है। ऊपरी क्लैंप को मंद गति पेंच का संचालन करके, इतना हिंदी लिख दिया। ऊपरी क्लैंप का मतलब जो ऊपर वाली प्लेट का है उसको ठीक करके बिल्कुल एक दूसरे, जैसे मान लीजिए एक दूसरे से ऐसे डिस्टर्ब है, इनको पहले ठीक करके आपस में लाइए, ला दिए। अब ऊपर वाले को कस दिए हैं, अब ये घूमेगा तो दोनों घूमेगा। आप पहले घुमा के दोनों को एक को पी को टारगेट कर लीजिए, जैसे ही पी टारगेट हुआ तो नीचे वाले को कस दीजिए, फिर उसके बाद इसको रोटेट कराइए टारगेट की तरफ, घुमा के स्लो मोशन स्क्रू से सेट करके देखें कितना डिग्री। यही सब बातों को लिखा गया है। लिखने के बाद मुख्य बात रिपीटेशन मेथड, ये तो सामान्य विधि आ गई। फिर दूसरी पारी आ गया, दूसरी पारी आप इतना लंबा मत खींचिएगा, आप बस इतना जान लीजिएगा, एक फेस लेफ्ट एक फेस राइट करते हुए यदि आप पूरा तीन बार कर दिए तो उसको कहते हैं हम लोग, तीन बार यदि हम लोग कर दिए तो उसको कहते हैं हम लोग, तीनों का औसत ले लिए तो उसको कहते हैं हम लोग आवृत्ति विधि या रिपीटेशन मेथड या पुनरावृत्ति विधि। ठीक है, तो यहाँ पे आपका देख लीजिए, यहाँ पे क्या बोला गया है, देखिए अब यहाँ पे देखिए दूसरी पारी, दो दो ही पारी में बोला गया है, पर यहाँ तक उसी कोण को दोबारा पठन हो जाता है, तो ये पूरी बात लिखा भी नहीं, तीसरी पारी भी ली जाती है और सेम प्रोसेस से तीनों पारियों का औसत लेते हैं तो जो रीडिंग होती है वो आवृत्ति वृद्धि द्वारा मापी गई रीडिंग कही जाती है। अगला क्वेश्चन पूछा कि थियोडोलाइट का अस्थायी टेम्पोररी एडजस्टमेंट से क्या समझते हैं। टेम्पोररी मतलब जो हर बार करना पड़ता है, उपकरण खराब नहीं है, जब भी आप रीडिंग लेना जाएंगे तो एक बार अस्थायी समंजन करना पड़ेगा। क्या है? केंद्रण, संतलन और लंबन का निराश। केंद्रण मतलब थियोडोलाइट को अपने स्टेशन पर सेट करके स्टेशन बिंदु के ठीक ऊपर शिफ्ट करना केंद्रण कहलाता है। उसके बाद समतलन, समतलन मतलब होता है थियोडोलाइट पर जो बबल ट्यूब है, बबल ट्यूब का जो बुलबुला है वो बिल्कुल अपने घर में हो, इसको फुट स्क्रू की मदद से किया जाता है। तीसरा है एलिमिनेशन ऑफ पैरालेक्स यानी लंबन का निराश। लंबन का दोष वह होता है जब थियोडोलाइट से देखने पर उसमें जो क्रॉस हेयर लगी होती है वो स्पष्ट नहीं दिखाई देती, बल्कि हमें कुछ मोटी मोटी सी दिखाई देती है, ब्लर दिखाई देती हैं। तो दूरबीन को ऐसे फोकस किया जाता है आई पीस को, जिससे हम देखते हैं। हम टेलीस्कोप के बारे में बहुत डिटेल में वीडियो पढ़ाए हैं और जेई वाला वीडियो भी एक टेलीस्कोप वाला फ्री है, बहुत जबरदस्त का। तो उसमें एक चीज जान लीजिएगा, टेलीस्कोप के अंदर दो क्रॉस हेयर होती हैं जिनसे हम साधते हैं, तो जब उनको ठीक करते हैं ताकि वो दिखने लगे, तो इस दोष को दूर करना, आई पीस को इस तरह से फोकस करना कि क्रॉस हेयर हमको बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दें, इस प्रक्रिया को कहते हैं लंबन का निराश, लंबन का निराश। तो एलिमिनेशन ऑफ पैरालेक्स होता है, ठीक है। और तीनों को हमने बता दिया कि केंद्रण, संतुलन और लंबन का निराश क्या होता है। अब मजेदार बात, क्वेश्चन अच्छा आ गया। क्या आया क्वेश्चन जरा देखिएगा।
चलिए, वक्र से संबंधित, वक्र से संबंधित, यहाँ चौथा क्वेश्चन है, वक्र से संबंधित पदों की परिभाषा लिखिए। और कौन कौन से पद हैं? दाहिनी और वक्र। दाहिनी और नहीं होगा, दाहिनी ओर होगा, यानी दक्षिणावर्ती, राइट हैंड कर्व। यदि हम रोड पे जा रहे हैं और कर्व राइट हैंड की तरफ मुड़ा है तो राइट हैंड कर्व कहा जाएगा, बस इतनी ही है राइट हैंड कर्व। फिर पार्श्व स्पर्शी यानी टेंजेंट, और दूसरा आपका प्रतिच्छेद बिंदु, दीर्घजीवा, मध्य कोटि अंक। तो देखिए सबकी परिभाषा लिखने से पहले आपको हल्का फुल्का कर्व के बारे में बता दूं कि ये भैया सड़क ऐसे जा रही थी, इस पर सीधा एक कर्व ऐसे डाला गया, तो इसमें बीच का कुछ पोर्शन जो होता है वो क्या होता है, ये होता है ट्रांजिशन पोर्शन, इसको कहते हैं ट्रांजिशन, ट्रांजिशन, और इसको कहते हैं हम लोग, इस पोर्शन को भी कहते हैं ट्रांजिशन यानी संक्रमण वक्र, ट्रांजिशन, और इसको कहते हैं हम लोग सर्कुलर पोर्शन, ठीक है। तो सर्कुलर पोर्शन पर खींची गई स्पर्शी, इधर से खींची गई स्पर्शी, ये स्पर्श हो गया। इन दोनों जिनके बीच में कर्व डाला जाता है इनको कहते हैं इस जीवा को, ये सर्कल की जीवा है, इसको दीर्घ जीवा, यहाँ पर इसका होता है केंद्र, इस दीर्घ जीवा के मध्य बिंदु से ऊपर यहाँ पर एक लाइन खींची जाए कर्व के बिंदु में, तो इसको कहते हैं मिड ऑर्डिनेट, मध्य कोटि, मिड ऑर्डिनेट, ठीक है। और इसको बोलते हैं इस वाले को दीर्घ जीवा यानी long chord, longest chord actually. ये बिंदु जहां पर टेंजेंट, ये टेंजेंट है, टेंजेंट दोनों जहां जाके मिले इस बिंदु को प्रतिच्छेद बिंदु या इंटरसेक्शन पॉइंट बोलते हैं, इंटरसेक्शन पॉइंट बोलते हैं, ठीक है ना। ये सब कर्व में आप लोगों ने बेसिक वाले में पढ़ा होगा। कर्व का वीडियो मैं पूरा फ्रीली बोल रहा हूं बार बार कि एलिमेंट्स ऑफ कर्व कम से कम देख के जाइए। तो आपसे बोला गया है सबसे पहले कि दाहिनी ओर वक्र क्या है, यदि सड़क पर, देखिए पढ़ देता हूं मैं, बोला है कि सर्वेक्षण कार्य की दिशा में बढ़ने पर जब वक्र दाएं घूमता है तो इसे दक्षिणावर्त वक्र कहते हैं। दक्षिणावर्ती वक्र दक्षिणावर्ती विक्षेप कोण बनाता है, मतलब डिफ्लेक्ट होता है, जिस दिशा में जा रहा था दाहिने की तरफ घुमा है तो डिफ्लेक्शन की वजह से इसको बोलते हैं कि ये दाहिनी ओर डिफ्लेक्ट हुआ है। फिर कह रहा पार्श्व स्पर्शी, वक्र से शुरू होने से पूर्व वक्र के पश्च स्पर्श बिंदु से निकलने वाली स्पर्श रेखा को पश्च स्पर्शी कहते हैं। इतना टेढ़ा परिभाषा। वक्र शुरू होने से पहले इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इस सर्कल पर, ये जो सर्कल था ना कर्व पर, इस पर खींची गई जो स्पर्शी होती है उसी को स्पर्श रेखा कहते हैं, ठीक है, सही है। प्रतिच्छेद बिंदु, जब दोनों स्पर्श रेखाएं, स्पर्श रेखाओं को सीधे आगे बढ़ाया जाता है तो एक बिंदु पर आकर मिलती हैं जिसे प्रतिच्छेद बिंदु, ये दोनों स्पर्श रेखाओं को मिलाया गया, जहां जाके मिली उसको प्रतिच्छेद बिंदु। लॉन्ग कॉर्ड, वक्र के दोनों, ये वक्र बना था इनके दोनों, दोनों स्पर्श बिंदुओं T1 और T2 को मिलाने वाली सीधी रेखा को वक्र की दीर्घ जीवा कहते हैं, इसे एल से प्रदर्शित करते हैं। मध्य कोटि, वक्र के शिखर बिंदु और दीर्घ जीवा के मध्य बिंदु, वक्र के शिखर बिंदु और दीर्घ जीवा के मध्य बिंदु दोनों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? मिड ऑर्डिनेट यानी मध्य कोटि कहलाती है। तो ये चीजें पूरी लिखी गई हैं, इसको पढ़ लीजिएगा एक बार, क्लियर हो जाएगा। चापों के क्रमिक समद्विभाजन के द्वारा सरल गोलाकार वक्र निकालने की विधि समझाइए। मैं आपको एक साधारण सी बात बता दूं, अभी अगर आप ये चाह रहे हैं कि Ashwini Sharma को क्या, अरे सर आता नहीं आपको, आप भाग रहे हैं, मैं एक बता देता हूं, चाहे ये कहिए चाहे जो भी आपको एक विधि, लेकिन कर्व की पूरी सेटिंग को समझाना रिवीजन क्लास में थोड़ा सा पॉसिबल नहीं हो पाता है। और कर्व की सेटिंग मैं आपको एक सिंपल सा चीज बता रहा हूं जो थोड़ा सा खराब है लेकिन आपके लिए बड़ा अच्छा काम करेगा, थोड़ा सुनने का प्रयास करिएगा, ठीक है। ये अंदर की बात है, जरा ध्यान से सुनो, ठीक है। कर्व में जब भी कोई सेटिंग करने के लिए आए ना, जब भी तुम्हें कर्व की सेटिंग करने के लिए आए कि इस विधि से कर्व को सेट करिए, सुनो मेरी बात को ध्यान से, तुम उसका बस तुम उसका बस फॉर्मूला देख लेना लास्ट वाला, सही रहे वो। ऐसे डायग्राम बनाए, ये ऐसे गया, ये ऐसे सेटिंग किए, डायग्राम याद रहे, लास्ट का फॉर्मूला याद रहे, कैसे डिराइव हुआ है, जो मन करे वो भर देना। एग्जामिनर कुछ न कुछ नंबर देगा यदि तुम्हारा डायग्राम सही है और तुम लास्ट में फार्मूला सही लिखे हो तो तुम्हें नंबर मिलेगा। जैसे यदि मैं तुमसे कहूँ कि ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, सुनो मेरी बात को, इस क्वेश्चन को पूछा गया, देखो इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि तुम, मैं जानता हूँ कि कभी-कभी कुछ चीज़ें तुम्हारे बस की नहीं होती हैं, और चूंकि फिर से मैं कह रहा हूँ तुम्हें नॉलेज चाहिए और तुम्हें लग रहा है शर्मा नहीं पढ़ा पाएगा, तो तुम मेरा वीडियो पढ़ा हुआ है, तुम उसको जा करके एक बार देख लो और फिर तुम बताना कि वो हो पाएगा तुमसे या नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो अब एक चीज यहाँ पर देख लेना ध्यान से कि अब ये बोला चापों के क्रमिक समद्विभाजन, द्विभाजन के द्वारा सरल। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं यहाँ पे, मजेदार बात। अगर हम एक कर्व को सेट करना चाहें तो हमारे पास दो चीजें होती हैं, एक ये होता है यहां से, ठीक है, एक ये मिल जाएगा हमको, इन्हीं के बीच में सर्कल बनाना है। तो बता सकते हो यहां से, यहां से ध्यान समझना यहाँ पे कि इसका पहला पॉइंट यहाँ पे कहाँ होगा, ये वाला पॉइंट यहाँ पे कहाँ होगा। अगर तुम इसको केंद्र समझो यहाँ से, इसको यहाँ से यहाँ तक तुम केंद्र समझ लो एक पल के लिए, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं इसको ऐसे समझाऊं तुम्हें, कर्व को तुमको सेट करना है तो पहला बिंदु तुम कहाँ ढूंढोगे, यहाँ से कितना ऊपर, तो तुम मिड ऑर्डिनेट से मिलेगा। मैं अगर तुमसे कहूं कि तुम्हारा जो पहला बिंदु होगा, ठीक है, तुमको मैं बता दूं ये कितना होता है यहां से यहां तक, तो एक हल्का सा बात, इसको तुम ऐसे समझ लो कि तुम अगर इसको कर्व बना ही लो पूरा, ऐसे समझो कि ये कितना होगा। अगर ये पूरा एंगल फाई है तो ये आधा कितना होगा, तुम कहोगे सर फाइव बाई टू होगा, ठीक है ना, क्लियर है।
अगर इस सर्कल की त्रिज्या आर है, ये आर है, तो ये हर जगह आर होगी, ये भी आर होगा, ये भी आर होगा, समझो जरा बात। तो मैं तुमको बता रहा हूं ये आर हो गया, ये भी आर हो गया, ठीक है। अगर मैं तुमसे पूछूं यहाँ पे कि बंधु एक बात बताओ, इस पूरे में से ये कितना है, मैं नाम भी देता हूं, ये मान लो टी वन है, ये टी टू है, ये आपका ई है, ये आपका डी है, इसको बी मान लो, इसको पीछे बढ़ा के ए मान लो, इसको आगे बढ़ा के सी मान लो। तुम बता दो डी ई का वैल्यू होता है, यदि तुमको मैं बोलूं कि कर्व खींचना है तो तुम ऐसे जाना चुपचाप, ये तो मिला ही रहेगा, यहाँ से बीच वाला पॉइंट लेना, कुछ ऊपर चले जाना, कर्व का पहला पॉइंट मिल जाएगा। ये तो कागज पे बनाए हो, कर्व बनाना कागज पे कितना आसान था, फील्ड में तुमको बिंदु बिंदु ढूंढना पड़ता है और उन बिंदुओं को मिलाते हुए कर्व बनता है। और इसका मैं बिंदु मिला मिला के बताया हूं तुमको, अगर तुम कर्व का मेरा वीडियो देख लो तो मैं एक तरफ कागज और एक तरफ पॉइंट बना बना के पूरा बताया हूं। तो वो थोड़ा टाइम टेकिंग है, लेकिन मैं तुमको जो बता रहा हूं उसको सुनो। पहले एक इसलिए बता दे रहा हूं ताकि तुमको ये ना लगे कि मैं जानबूझ के नहीं पढ़ा रहा हूं। मैं इसलिए नहीं पढ़ा रहा हूं कि तुम, मैं जानता हूं कि तुम इस समय इसको नहीं कर पाओगे रिवीजन क्लास में, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं बता नहीं पाऊंगा। मैं एक तुमको कोई भी बता दे रहा हूं, जो दिया वही बता दे रहा हूं। तो एक चीज यहां पर जान लो कि इस पॉइंट को तुम ढूंढना बड़ा आसान है। कैसे? हम कागज पे बना लिए हैं पूरा, कागज पे कोई चीज बनानी बहुत आसान है, कागज पे कवि की कल्पना है, हम साड़ी के किनारे में हंस बना देते हैं, ठीक है, तो वो कुछ भी कह, लेकिन वो हो नहीं सकता एक्चुअली। एक्चुअली यहाँ पे एक्चुअली तो बस हमको ये पता है कि this is T one, this is T two, इनके बीच में एक लाइन है, इससे होके कहीं कर्व जाएगा, हमें उन पॉइंट्स को ढूंढना है। अगर हम लोग ऐसा करें तो एक क्लियर बात सुन लो, हम यहाँ पे इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं कि डी कितना होगा। तो डी बराबर हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे, if this is O, तो O D minus O E, O D minus O E लिख सकते हैं, ठीक है। अब ओ डी कितना होगा यदि हम निकाल लें, ये ओ डी तो आर होता है, ओ डी होता है आर, समझ गए, ओ डी आर होता है कि नहीं? यदि ओ डी आर है, चलो ठीक है, हम लोग आर यहाँ पर ले लिया, यहाँ पे ये पूरा आर है। अब हमको ये चाहिए, ये वाला दूरी ओ ई, ओ ई घटा देंगे तो डी निकल, ओ ई कितना होगा यदि ये फाई है, ये यहां से यहां तक क्या फाई है और ये आर है, कैसे ये तिरछा वाला भी तो आर है, look at this triangle man, ये आर है और ये आपका फाइव बाई टू है, तो हम लोग इसका वैल्यू नहीं निकाल सकते हैं, कॉस नहीं होगा। ये बताओ आधार बटा कर्ण, अगर हम कॉस फाइव बाई टू लें तो आधार बटा कर्ण नहीं हुआ, तो R sine R cos five by two होगा, तो आर माइनस और कॉस फाइव बाई टू होगा कि नहीं? अगर यहीं से निकाल लो तो R one minus cos five by हो रहा कि नहीं हो रहा? मजेदार बात देखो, बहुत सिंपल। यदि तुम मिड ऑर्डिनेट की परिभाषा इसका वैल्यू देखो तो ये होगा। तो चलो तुम फील्ड में गए, तुमने पहला पॉइंट ढूंढा, कैसे, वो फार्मूला रख दिया R one minus cos five by two. मजेदार बात, दूसरा बिंदु कैसे मिलेगा इस कर्व पर? चलो पहला पॉइंट तो मिल गया, तो दूसरे बिंदु को, दूसरे बिंदु को तुम एक काम करो, चैन से मिला लो, अब तुम देखो यहाँ पे, तो मान लो अगर तुम इसको ऐसे मिला दिए, ठीक है, अगर मैं कहूं कि तुम अब इसके आधे से दूसरा पॉइंट ढूंढ लो यहाँ पे, तुम कहोगे अरे सर ये कितना होगा, इसका तो चलिए मालूम था। मैं कहूंगा ऐसे, इसको अगर यहाँ पे मिला दो, कागज पे कर रहे हैं, कागज पे मिला दिए, इसको यहाँ से ऐसे आधे पर से निकालो ऐसे, देखो ये बड़ा कर्व था और उसका मिड ऑर्डिनेट था। भाई छोटे कर्व को समझो जरा, छोटे कर्व को समझो, ये छोटा कर्व है, छोटे कर्व का ये देखो ये दीर्घ जीवा का काम कर रहा है। देखो ये एक, इस पूरे बड़े कर्व को भूल के इसको इतने को समझो, इतने को, इतने में एक कर्व है जिसकी दीर्घ जीवा ये हो जाएगी, जिसका मिड ऑर्डिनेट ये हो जाएगा, लेकिन ये एंगल फाइव बाई फोर हो जाएगा क्योंकि फाइव बाई टू का भी आधा हो गया। तो अगर इसका हम लोग मिड ऑर्डिनेट यहां से पूछें तो इसका तो तुम बड़ी जीवा से मापे थे, अब फील्ड में जाना, इसके आधे पर से इसको माप लेना, यहाँ दूसरा खूंटी में लगाना, फिर इसका माप करके ऐसे लगाना, इसका माप करके यहां से उठाना, इन सबको मापते जाओगे तो तुम्हारे कर्व का पॉइंट मिलता जाएगा। लेकिन वो होंगे कितने, तो पहले हम लोग मान लीजिए इसको डीई बोले, ठीक है, इसको हम लोग कितना बोले, एम एन बोले, इसको इसको ओ पी बोल दें, इसको क्यू आर बोल दें, ऐसे। अब ये कितने होंगे, तो जैसे देखिए एक होगा यहाँ पे, तो पहला वाला था R one minus cos five by two, यानी डी का वैल्यू था R one minus cos five by two. अब उसी तरह से अगर एम एन हो जाएगा, एम एन तो वो हो जाएगा R one minus cos five by four. इसी तरह जो ओ पी और क्यू आर, ओ पी और क्यू आर, ये दोनों कितने हो जाएंगे, क्यों, क्योंकि देखिए ओपी और क्यू आर दो क्यों, क्योंकि तुम इधर कर रहे हो तो इधर भी तो तुमको निकालना पड़ेगा। तो इधर से जिसको तुम इसको एम एन बोले हो तो यहां पर फिर कुछ और बना लो, एक्स वाई बना लो, फिर इधर से एम एन को आधा करो, फिर इसका दीर्घ जीवा दो। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मतलब कि यहाँ ओपी क्यू आर कितना होगा, तो R one minus cos five by eight. ये बार बार एक बड़ी जीवा को आधे में बांटे, फिर उसकी जीवा को आधे में बांटे, फिर उसकी जीवा को आधे में बांटे, जीवाओं का बार बार दो भागों में बांटना समद्विभाजन हो रहा है क्या? तो इसी को कहते हैं चापों के, चापों मतलब जो उसका आर्क है या फिर जीवा है, दोनों अगर देखा जाए तो आर्क भी दो भागों में बट रहा है हर बार, ये बड़ी चाप दो भागों में, फिर बड़ी चाप दो भागों में, फिर दो भागों में, यानी चापों का क्रमिक समद्विभाजन हो रहा है। बार बार ये चाप क्या हो रहे हैं आपस में, चापों के क्रमिक द्विभाजन द्वारा सरल गोलाकार वक्र निकालने की विधि समझाइए। समझ गए बात को? यानी क्लियर कट बात यह हुआ कि क्या इसने क्या किया है, मैं इसका दिखा दूं आपको, इन्होंने क्या किया है वो भी देख लीजिए। चलो इनका किया हुआ देख लेते हैं। देखिए इन्होंने भी वही किया है, बहुत अच्छी बात। देखिए इन्होंने वही चीज किया हुआ है, अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो अभी दिख जाएगा आपको। लिखा है चापों का, लेकिन इसने सॉल्यूशन में भी जीवा ही लिखा है।
देखिए जीवाओं के क्रमिक समद्विभाजन देख रहे हैं, ये यहाँ पे छोटा सा बना दिया है, ये दीर्घ जीवा है, ये डी बांटा, फिर इसको आधा बांटा है, फिर इसको आधा बांटा है, तो ये सारे पॉइंट्स को मिला दिया है। वही चीज जो मैंने समझाया था वही चीज इसमें भी समझाया है। इसका पीडीएफ Civil Tech Solution के एंड्रॉइड ऐप पे मिल जाएगा। इसी चीज को इसने समझाया है पूरा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन पूछा यहाँ पे, पारगमन वक्र यानी ट्रांजिशन कर्व की परिभाषा लिखिए, इसकी क्या आवश्यकता है। हर सर्कुलर कर्व के अगल बगल दिशाओं में और ढालों में और बाह्योत्थान में क्रमिक परिवर्तन लाने के लिए संक्रमण वक्र की अत्यंत आवश्यकता है। संक्रमण वक्र की आवश्यकताएं क्या हैं देख लीजिएगा जरा। देखिए यह संक्रमण क्या होता है, जो मान लीजिए एक आप ऐसे जा रहे हैं, अचानक सर्कल आ जाए, ऐसे हो जाए, ये तो गलत वक्र हुआ ना। धीरे धीरे ना वृत्त बनना चाहिए, धीरे धीरे। तो ये जो किनारे किनारे का ये पोर्शन होता है जो धीरे धीरे, बीच में तो एकदम सर्कल आई, किनारे किनारे का पोर्शन को ट्रांजिशन पोर्शन या संक्रमण वक्र या बदलाव वक्र भी कहते हैं, जो बदलता है धीरे धीरे दिशा को, यानी दिशा को ढाल को धीरे धीरे बदलने के लिए यह सीधे पथ, सीधे पथ और स्ट्रेट की स्पर्जा होना चाहिए, अर्थात सीधा के अंत पर इसकी वक्रता शून्य होनी चाहिए। संक्रमण वक्र की आवश्यकताएं बताया है। संक्रमण वक्र की त्रिज्या सरल वक्र के मिलन बिंदु पर इसकी वक्र की त्रिज्या के बराबर होनी चाहिए, मतलब इसको ऐसे खींचे आप, ठीक है, इसके आगे संक्रमण वक्र है, तो संक्रमण वक्र पहले सीधी लाइन पे होता है, तो सीधी लाइन की त्रिज्या अनंत, और फिर धीरे धीरे ये सर्कल बनाता है, तो यहाँ पे इसकी त्रिज्या आर के बराबर। संक्रमण वक्र की त्रिज्या अनंत से शुरू होके यहाँ पर आर के बराबर हो जाती है। ये चीज मुख्य बात होता है संक्रमण वक्र का। और फिर बोल रहा है कि संक्रमण वक्र की वक्रता की बढ़ोतरी दर और बाह्योत्थान की बढ़ोतरी दूरी में समानता होनी चाहिए, ताकि सरल वक्र के मुंह तक पहुंचते पहुंचते दोनों अपने अधिकतम मान प्राप्त कर लें। ये बात बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन रिवीजन क्लास में पल्ले नहीं पड़ेगा। बहुत सुंदर बात है ये, यही तो मुख्य टेक्निकल बात है कि संक्रमण वक्र की त्रिज्या में जो परिवर्तन हो रहा है, साथ में बाह्योत्थान में जो धीरे धीरे बढ़ोतरी हो रही है, दोनों की दर एक समान होनी चाहिए। अब ये बात मैंने मेन क्लास में समझाई है, बल्कि करके दिखाई है, लेकिन यहाँ पर यह संभव नहीं है, माफी चाहूंगा आपसे इसके लिए, ठीक है। हाँ, क्योंकि वक्र है वैसे कठिन, यहाँ पे तो संक्रमण वक्र और कठिन है, उसके बाद संक्रमण वक्र में और बाह्योत्थान में संबंध, अगर जो पढ़ रहा होगा वो जानता होगा, जिन्होंने कोर्स लिया होगा। कई बच्चे वक्र पढ़ के काफी खुश थे, तो मुझे उससे काफी अच्छा लगा कि चलिए पढ़ाना सार्थक हुआ। जो लोग भी करो मेरे से पढ़े हैं, जरूर बताइएगा कि आपने कैसा पढ़ा, कैसा लगा आपको। संक्रमण वक्र की लंबाई इतनी अवश्य होनी चाहिए कि सड़क का पूर्व बाह्योत्थान दूरी में। संक्रमण वक्र का मतलब होता है बाह्योत्थान लगाना। बाह्योत्थान जानते ही हैं, सड़क कर्व पर धीरे धीरे क्या होती है, उठती है ऊपर। तो ये नहीं ना कि ऐसे जा रहे थे सड़क पे, अचानक सड़क उठ गई। सड़क का बाहरी किनारा उठाने को बाह्योत्थान कहते हैं, तो धीरे धीरे उठाओ, यही बात ना। तो ये था आपका क्या, चौथे क्वेश्चन का बाह्योत्थान के बारे में, और थोड़ा थोड़ा और देखते हैं इसके यहाँ पे, ये देखिए लिखा है यहाँ पे टोटल स्टेशन, यानी टोटल स्टेशन ये इंस्ट्रूमेंट है, इसके बारे में आपसे पूछा गया है क्या कि टोटल स्टेशन क्या है, इसके पर टिप्पणी लिखने के लिए अक्सर आता है। जितने भी इंस्ट्रूमेंट लास्ट, लास्ट में दिए हैं उनमें केवल टिप्पणी लिखने के लिए आता है, ठीक है। अब टिप्पणी का मतलब कि ये क्या होते हैं, इनका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, ये किस लिए प्रयोग किए जाते हैं, बस इतनी सी बातें, ठीक है। तो इसमें कहानी है कि टोटल स्टेशन से लक्ष्यों, यानी देखिए टोटल स्टेशन में तीन काम होते हैं, मैं, मैं जो बोल रहा हूँ वो लिखिएगा, डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है। एग्जाम में सिलेबस में साफ लिखा है कि no sketch of diagram will be asked in examination, यानी किसी भी इंस्ट्रूमेंट का डायग्राम बनाने के लिए एग्जाम में नहीं आएगा, ये लिखा हुआ है आपके सिलेबस में, चाहे तो आप चेक कर लीजिए, ठीक है। तो ये डायग्राम दिया भले है, you don't need to draw this. आपको ये बताना है कि टोटल स्टेशन एक ऐसी युक्ति है जो civil engineering में क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर कोणों के मापन के साथ साथ क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दूरियों को भी बहुत आसानी से माप सकता है। इसमें कोण मापन के लिए डिजिटल थियोडोलाइट लगा होता है, जबकि दूरी मापने के लिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिस्टेंस मेजरमेंट तकनीक का प्रयोग किया जाता है। टोटल स्टेशन नाम इसको इसलिए दिया जाता है क्योंकि यह एक हाइब्रिड कंप्यूटर की तरह काम करता है, जिसमें रीडिंग लेने के लिए ऑटोमेटिक एनालॉग मशीन होती है, जबकि डेटा को नोट करने के लिए, उनको प्रोसेस करने के लिए माइक्रो प्रोसेसर और कीबोर्ड वगैरह भी लगे होते हैं। या इसमें कुछ सामान्य स्टोरेज भी होता है जिसमें मापी गई रीडिंग्स को आप अपने आवश्यकता अनुसार स्टोर भी कर सकते हैं। ये पाँच छह लाइन मैंने बोली है, अगर आप इसको ध्यान से लिखेंगे तो पाँच छह लाइन ये मैंने बोली है। कुछ लोग कहेंगे सर पढ़ाते तो है नहीं, पता नहीं क्या बड़बड़ बड़बड़ बोल जाते हैं। तो इतना ही बोल रहा हूं जितना तुम्हें लिखना है, उससे ज्यादा नहीं लिखना है तुमको। इतना लिख दिए, उसके बाद टोटल स्टेशन का इतना तुम्हें जानकारी दिया, खत्म खत्म टोटल स्टेशन। तो ये टोटल स्टेशन आपका था। आइए इतना ही है, तुमको अगर लग रहा है तो जितना बोला हूं वीडियो रोक करके उसको लिख के देखना तुम, ठीक है। ऊर्ध्वाधर वक्र के बारे में पूछा है, ऊर्ध्वाधर वक्र वर्टिकल कर्व, ऊर्ध्वाधर वक्र क्या होता है, खाली कुछ बोला नहीं, टिप्पणी लिखना है। ऊर्ध्वाधर वक्र, ऊर्ध्वाधर वक्र क्या होता है, ऊर्ध्वाधर वक्र जब कभी देखिए ऊर्ध्वाधर वक्र के बारे में बस पूछा है टिप्पणी लिखने के लिए, जब कभी ढाल चढ़ती है तो उतरने लगती है, या फिर उतरती ढाल चढ़ने लगती है, यदि या फिर ढालों में परिवर्तन होता है। हर स्थिति में देखिए, एक ढाल ऐसे एक चढ़ रही थी उतरने लगी, देना पड़ेगा वक्र, उतर रही थी चढ़ने लगी, देना पड़ेगा वक्र, चढ़ रही थी चढ़ ही रही थी लेकिन पहले तेज चढ़ रही थी फिर स्लो हो गई, देना पड़ेगा वक्र, उतर रही थी तेज उतरने लगी, देना पड़ेगा वक्र। यानी देख रहे हैं आप, इसका मतलब समझें कि ये चढ़ती उतरती ढाल मिले, यानी negative positive, positive negative, positive positive लेकिन कम ज्यादा, इधर भी नेगेटिव नेगेटिव लेकिन कम ज्यादा। हर स्थिति में आपको ऊर्ध्वाधर वक्र देना पड़ता है। ऊर्ध्वाधर वक्र घाटियों पर या पहाड़ियों पर अक्सर देने पड़ते हैं। इनके बारे में करके ये डायग्राम बना दीजिएगा, इनके ग्रेड को दिखा दीजिएगा। मैंने तो इनका ग्रेड से डिजाइन भी कराया है, यदि आप मेन कोर्स में देखे होंगे तो इनका डिजाइन भी कराया गया होगा आप लोगों को। तो ये ऊर्ध्वाधर वक्र के बारे में बताया गया है। और यहाँ पर आगे बोला अंकित थियोडोलाइट यानी डिजिटल थियोडोलाइट पर तीन लाइन एक खुद लिखा है डिजिटल थियोडोलाइट पर, ये केवल तीन लाइन लिखा है डिजिटल थियोडोलाइट पर, मैं आपको दिखा देता हूं। डिजिटल थियोडोलाइट क्या होता है, जिसका लीस्ट काउंट एक सेकंड से भी कम होता है। कई बार डिजिटल थियोडोलाइट का लीस्ट काउंट यानी इसमें कोण मापने की जो शक्ति होती है वो एक सेकंड से भी छोटा कोण माप सकता है। इस थियोडोलाइट में अंशांकित चक्रों के पाठ्यांक क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर कोण स्वयं रिजॉल्व होकर अंकीय रूप में, यानी अंकीय रूप में, जैसे थर्मामीटर नहीं होता था पहले, थर्मामीटर लगाते थे तो पहले देखते थे कितना चढ़ा, अब लगाते हैं लिख के आ जाता है। तो बस इसी तरह ये थियोडोलाइट है, इसमें रीडिंग लेंगे तो डिस्प्ले पर अंकों के रूप में आ जाएगा, प्रदर्शित होते हैं। प्रदर्शन के लिए इस थियोडोलाइट में एलईडी, लाइट एमिटिंग डायोड अथवा एलसीडी लगे होते हैं। कोणीय माप को स्मृति युक्ति यानी सॉलिड स्टेट या उस मेमोरी डिवाइस द्वारा अभिलेखित, अभिलेखित मतलब उतार लिया जाता है, जिससे बाद में कंप्यूटर पर प्रोसेस भी किया जा सकता है। इसका लिस्ट एक लाइन जुड़ेगा, इसका लिस्ट काउंट एक सेकेंड से भी कम, इसका लिस्ट काउंट एक सेकेंड से भी कम होता है। क्लियर है? लास्ट क्वेश्चन जो पूछा है वो पूछा है कि त्रिबिंदु समस्या, ये लास्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, त्रिबिंदु समस्या के बारे में, जो कि प्लेन टेबल का है, जो कि आपके सिलेबस में प्लेन टेबल का है, जो कि आपके सिलेबस में नहीं है। ठीक है, एक ये पेपर तो खत्म होता है, लेकिन एक पेपर मैं आप लोगों को यहाँ पर दे दे रहा हूं, इसमें किसी ने मुझे भेजा कि सर इसको सॉल्व करा दीजिए, मैं हल्का हल्का बोल देता हूं इसके बारे में, थोड़ा सुन लीजिएगा आप लोग, ये केवल क्वेश्चन है, इसमें आंसर नहीं है। ठीक है, खाली आप लोग को ये टास्क है, अगर आपने इसको कर लिया, यदि आपने इसको कर लिया तो आप समझिए कि ठीक ठाक पेपर करके आएंगे। इस पेपर को देख लीजिए, यदि आपने इसको कर लिया तो लगभग ठीक ठाक पेपर करके आएंगे। कराऊंगा तो इसमें पूरा नहीं हल हो सकता, अगले वीडियो में करा दूं, लेकिन पहले इसको सुन लीजिए मोटा मोटा कि करना कैसे है। पहला क्वेश्चन, सभी प्रश्नों पहले मैं दो भागों को उत्तर देना। पहले कंटूरिंग पर्पज क्या है, पर्पज का उद्देश्य क्या है, क्या बात हुआ, पर्पज कंटूर का क्या उद्देश्य होता है, कंटूर मैप के द्वारा, कंटूर का उद्देश्य क्या है यदि पूछे तो कंटूर मैप के द्वारा हम किसी सड़क का अलाइनमेंट निर्धारित कर सकते हैं। हम जो उसकी उद्देश्य है, जो उसका वो है ना, वही उसका जो हमने सात आठ उद्देश्य पढ़ा है, क्रॉस सेक्शन खींचना, क्षेत्र का अंदाजा लगाना, उसे कटाई भराई के मिट्टी का और पानी का अंदाजा लगाना, सड़कों का अलाइनमेंट तैयार करना, ये सब उसका पर्पज है। यह विभिन्न civil engineering कार्यों में किस प्रकार उपयोगी है, दोनों आंसर एक ही है, उद्देश्य ही वही है ना, जो भाई क्यों उपयोगी रहेगा कोई चीज, उपयोगी है वही उद्देश्य है, तो दोनों बातें एक ही हैं, एक ही साथ समझाएंगे। यही क्या क्या उद्देश्य है कंटूर मैप से, आप क्या क्या जो जो इंटरविजिबिलिटी चेक कर सकते हैं, क्रॉस सेक्शन ड्रॉ कर सकते हैं, अपवाह क्षेत्र ज्ञात कर सकते हैं, विभिन्न क्षेत्रों के क्रॉस सेक्शन तैयार कर सकते हैं, स्थलाकृति का अंदाजा लगा सकते हैं, ये सारे काम, सड़क का अलाइनमेंट तैयार कर सकते हैं, जलाशय की धारिता निकाल सकते हैं, ये सारी चीजें।
कंटूरिंग के विभिन्न विधियों का उल्लेख करें, किसी एक का विवरण दें। कंटूरिंग के मुख्य रूप से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दो विधियां हैं। डायरेक्ट मेथड समय से लेवा है और ये ए, मतलब टाइम, और इसमें इनडायरेक्ट मेथड डायरेक्ट मेथड हम सर्वे पहला प्रैक्टिस करवाए हैं, उसका लिंक हम दे देंगे, उसमें देख लीजिएगा, पूरा मिल जाएगा। कंटूर मानचित्र बनाने की विधि क्या है, प्लॉटिंग करने की विधि क्या होती है इसकी, एक सड़क मिट्टी के कार्य की गणना में इसका उपयोग कैसे करेंगे। जो अभी पीछे क्वेश्चन जलाशय वाला करवाए हैं ना, जलाशय वाला, उसमें हम लोग भरा हुआ पानी निकाले हैं, लेकिन सड़क के मिट्टी कार्य की गणना में इसका उपयोग, सड़क के मिट्टी कार्य में सड़क का जो एरिया रहेगा उसका जहां मिट्टी भरना रहेगा उसका कंटूर प्लान लेंगे, बस पानी की जगह मिट्टी भरना है, पानी की जगह मिट्टी भरना है बस। कोई गड्ढा हो या कोई ऊंचाई हो, सड़क में नीचे का एरिया पता हो और आगे का एरिया पता हो और आगे का एरिया पता हो, तो एरिया पता रहे तो ऊंचाई से गुणा करते जाइए, आ जाएगा उसका। समझ गए बात को? मतलब जो गड्ढा है उसमें चाहे मिट्टी भरो चाहे पानी भरो, वॉल्यूम निकालना है तुमको। उसके बाद आ रहा है कि नहीं दो भागों को उत्तर दीजिए। ऊर्ध्वाधर कोण की गणना है तो थियोडोलाइट की कार्य पद्धति ऊर्ध्वाधर कोण में सबसे पहले टेलीस्कोप को सीधा करके अल्टीट्यूड बबल का बुलबुला अपने घर में ले आते हैं। उसके बाद उस समय चेक कर लें कि जो टी वर्नियर है, टी वर्नियर मतलब टी फ्रेम में जो वर्नियर है उस पर रीडिंग जीरो होनी चाहिए। उसके बाद क्लैंप को ढीला करके टारगेट की तरफ इसको झुकाते हैं। उसके बाद क्लैंप को कस देते हैं और स्लो मोशन की स्क्रू की सहायता से टारगेट को बिल्कुल सीधा ही में माप लेते हैं। उसके बाद टी वर्नियर पर रीडिंग पढ़ते हैं, टी वर्नियर के दोनों वर्नियरों पर ए और बी पर रीडिंग लेकर के उनका औसत लेते हैं। हो गया ऊर्ध्वाधर कोण मापन। सबसे आसान ऊर्ध्वाधर कोण मापन है। क्षैतिज में फिर भी फलक बदलना पड़ता है, ऊर्ध्वाधर में कोई फलक बदलने की जरूरत नहीं क्योंकि उससे कोई असर नहीं पड़ेगा। थियोडोलाइट सर्वेक्षण में होने वाली सामान्य त्रुटियां कौन कौन सी हैं, उनको कैसे समाप्त कर सकते हैं, इसका एक पेपर सॉल्व करवाए हैं पूरा, उसका भी लिंक दे देंगे क्योंकि वो ऑलरेडी हो चुका है क्वेश्चन कि विभिन्न त्रुटियां कौन सी है, कुछ कुछ त्रुटियां जो होती हैं और ज्यादातर मैंने उस पेपर में बताया था, उसका भी लिंक दे दूंगा। और मतलब दो तीन वीडियो है मुश्किल से, ये ये पूरा वीडियो देखें आप, इसके बाद वाला वीडियो देख जाना दोस्त, जो एक लिंक दे रहा हूं तुम्हारा पूरा क्लियर हो जाएगा, पेपर खराब करके नहीं आओगे तुम। तो सामान्य त्रुटियां, ज्यादातर त्रुटियां दोनों फलक का प्रेक्षण लेने से खत्म हो जाती हैं। बिना पहुंच वाले आधार पर स्थित एक ऊंचाई वाले थियोडोलाइट से कैसे की ऊंचाई, याद करो चिमनी है और इसके आधार से तुम ये दो पॉइंट लेते थे और ए और बी से दो जगहों से इसका कोण मापते थे, तो इसकी ऊंचाई एच निकल के आ जाएगी हाई स्कूल वाले ट्रिग्नोमेट्री के रूल से, याद कर लो। बिना यहां पहुंच नहीं सकते हो, चलो इन दोनों तक, ये अगर ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है तो ए बी के बीच की दूरी पता कर लो, इस दूरी से और इन दोनों एंगल से इसकी हाइट निकाली जा सकती है, इस चीज का याद रखिएगा। तो अब आगे बात करते हैं हम लोग। हम्म, अब हम लोग बात करते हैं, देखिए साधारण वृत्ति वक्र क्या है, इसकी आवश्यकता कहाँ होती है। जब कभी मार्ग में कोई बाधा हो या किसी तीसरे बिंदु को जोड़ते हुए सड़क निकालनी हो तो वृत्तीय वक्र की आवश्यकता पड़ती है। बस यही साधारण वृत्तीय वक्र वह वक्र होता है जिसकी त्रिज्या हर जगह पर समान होती है, यही इसका आंसर। वक्र की डिग्री और रेडियस ऑफ टेंजेंट की लंबाई का उल्लेख करें। वक्र की डिग्री, एक सर्कुलर कर्व है यहाँ पे, उसका यहाँ पे अगर मान लेते हैं कि वक्र की डिग्री मान लेते हैं कि ये कितना है, डी है, और इसकी रेडियस आर है, और इसकी चाप की लंबाई जो है मान लीजिए 30 मीटर मान लेते हैं, 30-30 मीटर 20-20 मीटर के कई चाप बनते हैं, तो वक्र की डिग्री क्या होगी, डी बराबर होगा थर्टी बाई are, यही ना। लेकिन हम लोग जानते हैं कि यहाँ थर्टी आर्क है और ये रेडियन में एंगल है, तो डी बराबर तीस बटे आर रेडियन में है, तो इसको अंश में बदलें तो 180 बटा पाई कर देंगे, यही तो कर देंगे, 180 बटा पाई कर देंगे कि नहीं बताइए। तो ये अगर इसको डिवाइड करेंगे तो यही 1719 बटा आर आ जाएगा, डी बराबर 1719 बटा आर आ जाएगा यहीं से। तो ये वक्रता ये आ गया, वक्र की डिग्री रेडियस निकल गया और टेंजेंट लंबाई, खैर इनमें संबंध नहीं पूछा है, सॉरी फॉर that, संबंध नहीं पूछा, आपसे पूछा वक्र की डिग्री, वक्र की डिग्री डी बराबर जो होता है इकाई चाप द्वारा, इकाई चाप और त्रिज्या के अनुपात को वक्र की डिग्री कहते हैं। रेडियस किसी सर्कुलर कर्व का जो त्रिज्या होती है वही उसका डिग्री रेडियस ऑफ कर्वेचर है। टेंजेंट की लंबाई, टेंजेंट की लंबाई ये होती है जिसको अगर फार्मूले से आप डिराइव करें, ये फाइव बाई टू अगर लेकर के, तो ये एक त्रिभुज बनाएगा, यहाँ से यहाँ तक त्रिभुज बनाएगा। ये अक्सर फाइव बाई टू आप बार बार याद किए होंगे, अगर कर्व थोड़ा सा भी नहीं पढ़े हैं तो दिक्कत तो आ ही रही होगी, लेकिन ये फाइव है तो ये टेंजेंट की लंबाई ये, ये टी वन बी होता है और टी वन बी की लंबाई जो R tan five by two होती है, निकाल के देख लेना, निकाले भी कई बार। टोटल सर्वेक्षण की विधि, टोटल सर्वेक्षण नहीं टोटल स्टेशन हो सकता है, टोटल सर्वेक्षण कुछ नहीं है, टोटल स्टेशन होगा या फिर टैकोमेट्री सर्वेक्षण होगा, कुछ गड़बड़ है यहाँ पे, इसको ठीक कर लेंगे। साधारण वक्री वक्र एवं संक्रमण वक्र में अंतर। साधारण वक्र क्या होता है? साधारण वक्र जो होता है वो दिशा में परिवर्तन करता है, जबकि क्रमा जो संक्रमण वक्र होता है वो वर्तुल वक्र यानी वृत्ति वक्र के दोनों तरफ लगा होता है। इनका मुख्य, इनमें अंतर जो होता है वो किताबों में स्पष्ट लिखा गया, मतलब सादा इनकी इसकी त्रिज्या फिक्स होती है, इसकी त्रिज्या अनंत से लेकर सर्कुलर कर्व के बराबर तक बदलती है। इसमें बाह्योत्थान का मान फिक्स होता है, इसमें बाह्योत्थान का मान जीरो से लेकर के वक्र तक बदलता रहता है। इसमें यही यही चीज है ना, इसमें इसमें किसी भी प्रकार का कोई बदलाव, जैसे त्रिज्या में, बाह्योत्थान में, किसी भी चीज में बदलाव नहीं, इसका काम ही है बदलाव करना। दिशा में भी कोई बदलाव नहीं, एक ही सर्कल पे घूमता है, इसमें दिशा भी बदलती रहती है। वर्तमान समय में प्रचलित सर्वेक्षण के आधुनिक तकनीकों का उल्लेख करें, इसका आप उल्लेख अभी नहीं कर पाएंगे वो इस समय, क्योंकि आप जानते नहीं ट्रिग्नोमेट्रिकल है, जो ट्रायंगुलेशन है, फोटोग्रामेट्री है, बहुत सारी तकनीक नई नई आ चुकी है जिसके बारे में बहुत ज्यादा जानकारी आपकी किताबों में नहीं है, तो इसको स्किप करने का कोशिश करिएगा। उसके बारे में बात कर लेते हैं हम लोग, इन पर किसी दो पर भागों पर टिप्पणी, चार है, auto level, remote sensing, digital theodolite, GPS. Auto level क्या होता है? इस ऑटो लेवल में हम लोगों को लेवलिंग करने के लिए बबल ट्यूब वगैरह नहीं लगी होती है, अपने आप को स्वतः सीधा कर लेता है, समझन की आवश्यकता नहीं होती। और इससे लिए गए रीडिंग में अक्सर जो दूरबीन का जो इंस्ट्रूमेंट हम लोग देते हैं वो कैसा दिखता है हम लोगों को, बिल्कुल स्पष्ट दिखाई देता है, इरेक्ट दिखाई देता है, सीधा दिखाई देता है। और ये ऑटो लेवल में ऑटोमेटिकली रीडिंग हम लोग ले सकते हैं, ठीक है। फिर रिमोट सेंसिंग क्या होती है? रिमोट सेंसिंग मतलब बिना किसी स्थान पर गए हुए उस स्थान के आंकड़े को इकट्ठा करना रिमोट सेंसिंग कहलाता है। रिमोट सेंसिंग मतलब दूर से ही किसी जगह के आंकड़े को इकट्ठा कर लेना, रिमोट सेंसिंग। डिटेल के लिए नोट्स का एक बार रिवीजन कर लें। डिजिटल थियोडोलाइट अभी पीछे बात हुई पिछले वाले पेपर में। जीपीएस, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, किसी जगह की आज की लोकेशन हमको बतानी है, हम बोलेंगे कि मान लीजिए हमारी जगह से असुरन चौक से हम सौ मीटर दूरी पे हैं, कोई और असुरन चौक जानता ही नहीं है। जो मान लीजिए एक मुंबई में आदमी है, उससे कहेंगे असुरन चौक से सौ मीटर, भैया ये ये चीज नहीं चल पाएगी। जीपीएस होता है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, यानी हर जगह की स्थिति केवल एक ही जगह से बताना, और वो जगह जो है Greenwich mean time GMT, GMT से हर जगह की स्थिति बताई गई, इस तकनीक को जीपीएस कहा गया। जीपीएस में एक ही बिंदु से दुनिया के हर बिंदुओं की स्थिति निकाली गई है और बताई गई है, जिसका प्रयोग करके हम किसी भी जगह पर, हर व्यक्ति के लिए एड्रेस एक ही होगा, यानी क्या आप वहां खड़े हैं वहां से इधर आइए, वहां से इधर आइए, है ना। हर पूरी धरती को कोऑर्डिनेट्स में बांट करके एक, मैं मूल बात बता रहा हूं, मैं मैं अंदर की बात नहीं बता रहा हूं, मैं मूल बात बता रहा हूं जिससे तुम्हारे दिमाग में कम से कम, देखो एक होता है पढ़ना, एक होता है कि चलो हम ज्यादा तो नहीं लिख पाएंगे लेकिन गलत नहीं लिखेंगे। तो तुम एक पे जीपीएस, मैं एग्जाम्पल जो दिया हूं उसको याद रखना, जीपीएस का मुख्य काम है दुनिया भर की जगहों का किसी एक ही जगह से स्थिति निर्धारण करवाना, इसी सिस्टम पर काम करता है जीपीएस। बहुत की बहुत सारी बातें हैं, कुछ अगले वीडियो के लिए रखे रहिए। बाकी आप, आपका कमेंट है, जितना अच्छा कमेंट जाएगा उतना अच्छा रिवीजन क्लास देते जाएंगे। शेयर करिए वीडियो को, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को यदि अभी तक नहीं किए हैं। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।